दोस्तों, हाजिर हूं एक और रिपोर्ट लेकर। चैनल Ritesh Lakhi Unplugged की अपनी आज की इस रिपोर्ट में मैं एक बार फिर से बात करूंगा हरदीप सिंह निज्जर की पिछले साल हुई हत्या के बाद पिछले एक सालों से भारत और कनाडा के बीच लगातार बिगड़ते आ रहे संबंधों से जुड़े हुए एक और प्रकरण के बारे में, जिसकी चर्चा सुर्खियां आपने पिछले एक डेढ़ हफ्ते में काफी देखी सुनी। भारतीय मीडिया चैनल्स पर, अखबारों में। एक ऐसा व्यक्ति जो कि भारत की नजरों में मोस्ट वांटेड क्रिमिनल है, लेकिन कनाडा की बॉर्डर सिक्योरिटी एजेंसी जिसे CBSA कहा जाता है, उसमें वो सुपरिंटेंडेंट के पद पर कार्यरत है। इस व्यक्ति का नाम है संदीप सिंह सिद्धू। भारत सरकार का यह दावा है कि पिछले कई सालों से भारत सरकार अक्टूबर 2020 में पंजाब के तरनतारन जिले के भिक्खीविंड गांव में हुई एक हत्या, जो कि Comrade Balwinder Singh Sandhu की टारगेटेड किलिंग थी, इस मामले में संदीप सिंह सिद्धू इस व्यक्ति के प्रत्यर्पण को लेकर मांग भारत सरकार द्वारा कैनेडियन अथॉरिटी से कई साल पहले की गई थी, लेकिन कनाडा सरकार ने इस पर ज्यादा ध्यान नहीं दिया। हालांकि इस वक्त भारत की मीडिया में भारत में इस मुद्दे को इतना उछलता हुआ देखकर यह अंदाजा लगाया जा सकता है कि क्योंकि चूंकि हरदीप सिंह निज्जर की हत्या के बाद जो खुलासे पिछले कुछ हफ्तों के दौरान आरसीएमपी द्वारा किए गए, भारत के संगठित अपराध के सरगना लॉरेंस बिश्नोई गैंग की भूमिका, कई आपराधिक वारदातें जो कि कनाडा में घट रही हैं, इनसे जुड़े मामलों के बाद जो दबाव भारत पर बना, उसके डिप्लोमेट्स की एक्सपल्शन या उनकी रिकॉल की गई। लेकिन दोनों देशों के बीच में लगातार पिछले एक साल से बिगड़ते हुए आ रहे रिश्ते सबसे निचले स्तर तक पहुंच जाते हैं। ऐसी परिस्थितियों में क्या एक काउंटर के रूप में भारतीय मीडिया या भारतीय सरकार द्वारा संदीप सिंह सिद्धू के मुद्दे को उठाया गया, इसे तूल भारतीय मीडिया में दी जा रही है, या फिर कैनेडियन अथॉरिटीज द्वारा पिछले कुछ सालों से नहीं बल्कि दशकों से इस तरीके के अपराधियों से जुड़ी हुई प्रत्यर्पण की डिमांड्स को इग्नोर, नजरअंदाज किए जाने का जो सिलसिला है, उसे एक बार दोबारा लॉजिकली उठने का मौका मिल रहा है। आज हम इस रिपोर्ट में समझना चाहेंगे, क्योंकि मुद्दा हरदीप सिंह निज्जर और उसकी हत्या से जुड़े हुए प्रकरण या आपसी रिश्तों में जो गिरावट आई है उससे जोड़कर देखा तो जा सकता है, लेकिन संदीप सिंह सिद्धू के प्रत्यर्पण की डिमांड और उस अपराध में उसकी संलिप्तता, उसकी इन्वॉल्वमेंट और किस डिग्री की वो इन्वॉल्वमेंट थी, इस चीज को समझना जरूरी है, क्योंकि Comrade Balwinder Singh Sandhu की हत्या के तार जुड़े Pakistan based handlers Khalistan Liberation Front के प्रमुख केएलएफ के हरमीत सिंह पीएचडी और banned outfit Indian Sikh Youth Federation के लखबीर सिंह रोडे के साथ, ये दोनों इस वक्त दुनिया में नहीं हैं।
लेकिन Sunny Toronto यानी कि संदीप सिंह सिद्धू का नाम प्रमुखता से इस मामले में शायद उस लेवल पर नहीं उभर पाया, लेकिन तफ्तीशिया एजेंसियों ने भारत सरकार के माध्यम से कैनेडियन अथॉरिटीज को यह डिमांड की कि 16 अक्टूबर 2020 के बलविंदर संधू हत्याकांड में एक मुख्य हैंडलर, एक मुख्य कोऑर्डिनेटर की भूमिका में और कोई नहीं बल्कि Sandeep Sidhu ही था, जो इस वक्त सीबीएसए में कार्यरत है। दोस्तों, भारत के कुछ न्यूज पोर्टल्स द्वारा सीबीएसए से यह पूछा गया कि क्या संदीप सिंह सिद्धू, जिसकी तस्वीर और जिसकी डिटेल्स भारत सरकार द्वारा कनाडा को भेजी गई आज से कुछ साल पहले, क्या वो सीबीएसए के साथ कार्यरत है? सीबीएसए ने इसकी तस्दीक की। जब उसके आपराधिक बैकग्राउंड, जिन आपराधिक वारदातों, कत्ल, हत्याकांड के मामले में उसकी डिमांड भारत सरकार कर रही है, उसके बारे में पूछा गया तो सीबीएसए का जवाब यह था कि संदीप सिंह सिद्धू के बैकग्राउंड चेक्स, उससे जुड़ी हुई बैकग्राउंड इंफॉर्मेशन, उन सभी प्रोटोकॉल्स को फॉलो किया गया। ऐसी कोई भी जानकारी Sandeep Sidhu की आपराधिक गतिविधियों के बारे में सीबीएसए या कनाडा में उपलब्ध नहीं थी, नहीं है, जिसके कारण उसकी ये अपॉइंटमेंट रोकी जाती या इसका कोई आधार बनता। तो कुल मिला के भारतीय मीडिया को इस तरीके का जवाब मिला। दोस्तों, आज हम इस रिपोर्ट में Comrade Balwinder Sandhu हत्याकांड को थोड़ी सी गहराई में समझने की कोशिश करेंगे, क्योंकि संदीप सिंह सिद्धू के नाम को इस वक्त जब भारत और कनाडा में राजसी राजनयिक संबंध बहुत नीचे गिर चुके हैं, एक दूसरे पर आरोप लग रहे हैं, भारत पर बहुत ही गंभीर आरोप लग चुके हैं, एक आपराधिक वारदात में भारत सरकार और उसके एजेंट्स की भूमिका को लेकर कैनेडियन सरकार और वहां की जांच एजेंसी आरसीएमपी ने बहुत बड़ी बातें कही हैं। ऐसी परिस्थितियों में संदीप सिंह सिद्धू के मामले को क्या हल्के से लिया जाना चाहिए या फिर इसे भारत की तरफ से एक रिटेलिएटरी नैरेटिव स्थापित करने के कदम के रूप में देखा जाए? सो समझना जरूरी है, अपराध अपराध है, चाहे कनाडा में हरदीप सिंह निज्जर की हत्या हुई या फिर अक्टूबर 2020 में Comrade Balwinder Sandhu की। अगर उन हत्याओं की वारदातों में किसी और मुल्क में बैठ के, यानी कि एक दूसरे मुल्क में बैठकर कुछ लोग इन वारदातों को कोऑर्डिनेट कर रहे थे शूटर्स हिटमैन की मदद से, तो ऐसे लोगों के खिलाफ कार्रवाई करने में दोहरे मापदंड नहीं हो सकते। हालांकि मेरी पिछली रिपोर्ट में काफी डिटेल्स दी गई थी, लेकिन आज की इस रिपोर्ट को संदीप सिंह सिद्धू यानी कि Sunny Toronto के नजरिए से देखने की, समझने की कोशिश करेंगे। दोस्तों, हुआ क्या था? अक्टूबर 2020 की घटना के बारे में जानने से पहले मैं आपको पंजाब में लेट एटीज और अर्ली नाइंटीज के दशक में ले जाना चाहूंगा, जब पंजाब के बॉर्डर जो जिले थे जिनमें पाकिस्तान की सरहद से लगने वाले अमृतसर, तरनतारन, गुरदासपुर के इलाकों में जहां पर अलगाववादियों का, मिलिटेंट्स का पूरा जोर था, इन इलाकों में पुलिस और मिलिटेंट्स के बीच में लड़ाई चरम पर पहुंच चुकी थी। ये मैं अर्ली नाइंटीज की बात बता रहा हूं, जिस वक्त पुलिस को मिलिटेंट्स के रैंक और फाइल में, उनके कार्डर में घुसने के लिए ऐसे लोगों की जरूरत थी जो कि स्थानीय हो, यानी कि पुलिस बलों के साथ स्थानीय वो लोग जो कि हथियारबंद लड़ाई इन मिलिटेंट्स के साथ, अलगाववादियों के साथ लड़ सकें। ऐसे बहुत से किरदार उभरे, ऐसे बहुत से लोग थे जिनमें एक था Comrade Balwinder सिंह संधू का परिवार। वो खूनी दौर जब अलगाववाद के खिलाफ एक बहुत ही महत्वपूर्ण लड़ाई लड़ी गई, इस लड़ाई में Comrade Balwinder Sandhu जैसे लोगों और परिवारों के योगदान को उल्लेखनीय माना गया और यही कारण था कि Comrade Balwinder Sandhu को शौर्य चक्र से सम्मानित किया गया। कॉमरेड बलविंदर पंजाब में अलगाववाद के खत्म होने के कई दशक बाद तक अपने इसी इलाके यानी कि तरन तारन, भिखीविंड में रहते रहे, जहां पर उन्होंने एक स्कूल खोला और उस स्कूल के ही कंपाउंड में उनका घर था। अब हम आते हैं अक्टूबर 2020 में, यानी कि 16 अक्टूबर 2020 की सुबह, जब हथियारबंद दो नौजवान हमलावर क्रिमिनल गैंगस्टर मोटरसाइकिल पर आते हैं। संधू द्वारा खोला गया वही स्कूल जहां पर उनका घर भी था, उसके कंपाउंड में घुसते ही, गेट से एंट्री करते ही हमलावरों ने ताबड़तोड़ गोलियां कॉमरेड संधू पर चलाई और उनकी मौके पर ही मौत हो गई। ये एक जघन्य हत्याकांड था जो कि सीसीटीवी कैमरास में कैप्चर हुआ, जिसके बाद ये हमलावर दो युवक मोटरसाइकिल्स पर सवार होकर वहां से फरार हो गए और आने वाले कई महीने तक पुलिस के हत्थे नहीं चढ़े। हैरानी की बात यह थी कि पिछले कई सालों और दशकों से सुरक्षा कवर को साथ लेकर चलने वाले कॉमरेड संधू की सुरक्षा कुछ महीने पहले ही कम की गई थी, हटाई गई थी और इसके बाद इस हत्याकांड को अपराधियों ने, आपराधिक शक्तियों ने अंजाम दिया। संधू की हत्या के बाद पंजाब पुलिस हिल चुकी थी, पंजाब सरकार हिल चुकी थी। अलगाववाद के दौर में सक्रिय रहे पुलिस का कंधा बने कॉमरेड संधू की हत्या नाकाबिले बर्दाश्त मानी जा रही थी, लेकिन उसके शूटर्स, ये हमलावर पुलिस के हत्थे कई हफ्तों, कई रादर महीनों तक नहीं चढ़े। पुलिस ने आसपास के इलाकों में धरपकड़ करनी शुरू की और सही डायरेक्शन में पुलिस की इन्वेस्टिगेशन बढ़ती गई। कुछ लोकल लोगों को गिरफ्तार किया गया, जिसके बाद दिसंबर के महीने में, यानी कि 16 अक्टूबर 2020 की इस वारदात के बाद दिसंबर के महीने में दिल्ली पुलिस के स्पेशल सेल द्वारा दिल्ली में एक बड़ी आपराधिक वारदात की कोशिश करने के मंसूबे से जा रहे चार आतंकियों को रोका गया, इंटरसेप्ट किया गया, जिसके बाद उनकी गिरफ्तारी हुई। इनमें से दो कश्मीरी मूल के आतंकी थे और दो वही लोग थे जिन्होंने Comrade Balwinder Sandhu की हत्या में एक बड़ी भूमिका निभाई थी। एक का नाम था गुरजीत सिंह और दूसरे का नाम था सुखजीत सिंह। वारदात वाले दिन जो दो युवक मोटरसाइकिल पर सवार थे जिन्होंने कॉमरेड संधू की हत्या की, मोटरसाइकिल चलाने वाला व्यक्ति था गुरजीत सिंह और इस घटना से कुछ ही दूरी पर सुखजीत सिंह एक बैकअप के रूप में अवेलेबल था। गुरजीत और सुखजीत दिसंबर के पहले हफ्ते में 2020 वर्ष में पकड़े जाते हैं, लेकिन इसके कई हफ्तों बाद तक मुख्य हमलावर और शूटर जिसका नाम था इंद्रजीत सिंह, वो पकड़ा नहीं गया। बताया जाता है कि भारत के अलग-अलग राज्यों में, महाराष्ट्र, बिहार और कर्नाटक, कई राज्यों में इन तमाम हफ्तों में इंद्रजीत सिंह अपने ठिकाने बदलता रहा। आखिर में जनवरी के महीने में इंद्रजीत को मुंबई अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे से उस वक्त गिरफ्तार किया गया जब इंद्रजीत दुबई जाने के फिराक में था। एक ई वीजा उसका जारी किया जा चुका था, टिकट उसके हाथ में थी, लेकिन मुंबई एयरपोर्ट से उड़ान पकड़ने से पहले ही अधिकारियों ने, जांच एजेंसियों ने इंद्रजीत को पकड़ लिया। Comrade Balwinder Singh Sandhu हत्याकांड से जुड़ी आपराधिक साजिश में Sandeep Sidhu की भूमिका को लेकर इंद्रजीत सिंह द्वारा खुलासे और डिस्क्लोजर्स में यह भी बताया गया कि वारदात यानी कि 16 अक्टूबर 2020 से कई महीने पहले और इसके कई हफ्ते बाद जब इंद्रजीत पंजाब या देश के अन्य शहरों में भगोड़ा था, उसे आर्थिक और लॉजिस्टिकल मदद मुहैया करवाने वाला व्यक्ति Sunny Toronto था। इसके अलावा सुख भिखारीवाल से उसको मिलाने वाला Sunny Toronto था। दोस्तों, ये तो शूटर मॉड्यूल्स की जो कोऑर्डिनेशन Sandeep Sidhu, जो कि CBSA में इस वक्त सुपरिटेंडेंट है, उसके द्वारा की गई, ये तो वो पक्ष था। इसके कुछ देर बाद दुबई से सुख भिखारीवाल को भी पकड़कर भारतीय जांच एजेंसियां भारत में लाने में कामयाब रही। अब सुख भिखारीवाल द्वारा जो खुलासे किए गए उसमें पता यह चला कि इस पूरी वारदात को मास्टरमाइंड पाकिस्तान से हरमीत पीएचडी और लखबीर रोडे के इशारे पर किया गया, जिन्होंने कनाडा के अपने इस सेल, जो कि संदीप सिंह सिद्धू था, संदीप सिंह सिद्धू का एक्चुअल बैकग्राउंड पंजाब में कहां से है, क्या है, इसके बारे में पूरी जानकारी नहीं है, लेकिन बताया यह जाता है कि पाकिस्तान में बैठे लखबीर रोडे के जो कनाडा में संपर्क सूत्र थे, उनके जरिए या अपनी पुरानी एसोसिएशन के चलते Sandeep Sidhu को इस वारदात में शामिल किया गया और इस पूरी की पूरी आपराधिक घटना Comrade Balwinder Singh Sandhu की टारगेटेड किलिंग को कनाडा से बैठकर संदीप संधू ने हैंडल किया। इस आपराधिक साजिश के साथ जुड़ी एक और अहम जानकारी जो कि पता चली वो ये थी कि गैंगस्टर सुख भिखारीवाल का तालमेल Sunny Toronto के साथ पंजाब के माझे इलाके के एक और गैंगस्टर हैरी चट्ठा द्वारा करवाया गया था। सो अगर इस पूरी साजिश को समझें तो पाकिस्तान बेस्ड केएलएफ और आईएसवाईके के सरगनाओं ने कनाडा बेस्ड Sunny Toronto यानी कि Sandeep Sidhu की मदद से पंजाब के गैंगस्टर सुख भिखारीवाल, जो कि उसके कॉन्टैक्ट में हैरी चट्ठा के जरिए आया, उसके साथ राब्ता करवाया। ये जो शूटर्स थे, फेसबुक सोशल मीडिया पर स्काउट करने का काम खुद Sandeep Sidhu ने किया और इस वारदात को 16 अक्टूबर 2020 को अंजाम दिलाया गया। दोस्तों, अगर आप इस पूरी तफ्तीश को समझें तो Sandeep Sidhu, उसका कोई रोल, उसकी कोई भूमिका पेरिफेरल लेवल की नहीं थी, कोई हल्के लेवल की नहीं थी कि इल्जाम लग गए। भारत सरकार आज अगर कोई बात कर रही है तो शायद डिफेंस मोड में आकर उस वक्त जबकि हरदीप सिंह निज्जर को लेकर बहुत बड़ी साजिश करने के इल्जाम भारतीय एजेंटों पर, भारत की सीक्रेट एजेंसी पर है, वो इल्जाम अपनी जगह है, हरदीप सिंह निज्जर की हत्या अपनी जगह है, लेकिन ऐसी बहुत सी आपराधिक वारदातें जिनमें भारत में टारगेटेड किलिंग्स हुई, ये टारगेटेड किलिंग्स पंजाब में हो रही थी। इनफैक्ट पंजाब में ही नशे की तस्करी से जुड़े हुए कारोबार के जो बड़े स्कैंडल्स एक्सपोज हुए, उनके सरगनाओं के तार कनाडा के बिजनेसमैन के साथ जुड़े। ऐसे दर्जनों नशे के सौदागरों, नशे के कारोबारियों जिनकी एफेड्रिन, जिनका एम्फेटामिन पंजाब, हिमाचल प्रदेश की बद्दी की फैक्ट्रियों से पकड़ा गया, उनके होने की जानकारियां, उनसे संबंधित डॉसियर्स डिटेल में कैनेडियन गवर्नमेंट के साथ साझे किए और छह छह सात सात साल बीत जाने के बाद भी उन पर कोई कार्रवाई नहीं हुई। भारत आधारित अपराधियों की कनाडा में गतिविधियों का शोर शराबा उस वक्त शुरू हुआ जब कनाडा की धरती पर आपराधिक घटनाएं घटनी शुरू हुई। तमाम डिमांड जो कि भारत सरकार, पंजाब पुलिस ने, जो अपराध पंजाब में हो रहे थे, भारत में हो रहे थे, टारगेटेड किलिंग्स जिनमें Comrade Balwinder Sandhu, इसके अलावा रेड कॉर्नर नोटिस जिन लोगों के जारी हुए, कनाडा में आज वो अपराधी खुले आम कबड्डी के टूर्नामेंट्स में चीफ गेस्ट बनकर घूमते हुए नजर आते हैं, देखे जा सकते हैं। तो दोस्तों, एक लंबी चौड़ी फहरिस्त है ऐसे उन क्रिमिनल्स की जिनके बारे में भारत सरकार ने डेटा कैनेडियन गवर्नमेंट से साझा तो किया, लेकिन कैनेडियन गवर्नमेंट या वहां की अथॉरिटीज ने इन्हें गंभीरता से नहीं लिया। और अब जबकि इन अपराधियों की गतिविधियों का सेक कैनेडियन या अमेरिकन सिस्टम में पहुंच चुका है, फिर इसके पीछे क्या भारतीय सीक्रेट एजेंसियों के मंसूबे काम कर रहे हैं, नहीं काम कर रहे हैं, एक अलग विषय है। लेकिन वो अपराधी जो कि भारत में अपराध कर इन जगहों पर जाकर अपने ठिकाने बना बैठे, यहां पर वो सरगना बन बैठे, और अब जब ऐसे अपराधियों की गतिविधियों का खामियाजा भुगतना पड़ रहा है नॉर्थ अमेरिका के सिस्टम को, सेक लग रहा है कनाडा और अमेरिका के शहर के कारोबारियों को, उस वक्त कैनेडियन या नॉर्थ अमेरिकन एजेंसीज जागी हैं, हरकत में आई हैं। दोस्तों, यहां यह कहना जरूरी होगा कि पिछले कई साल से लगातार 26 ऐसे क्रिमिनल्स की सूची जिनमें संगठित अपराध के सरगना कनाडा या नॉर्थ अमेरिका में थे, इनकी सूचियां भी कैनेडियन गवर्नमेंट्स को दी गई। और विनीपेग में सुक्खा दुनेके का जो मर्डर हुआ, दोस्तों पिछले कई सालों से कनाडा में बैठकर सुक्खा दुनेके ने पंजाब में आपराधिक वारदातें करवाई, टारगेटेड किलिंग्स करवाई। गोल्डी बराड़ सिद्धू मूसेवाला को मरवा देता है, सुक्खा दुनेके के मॉड्यूल संदीप नंगल अंबियां का कत्ल कर देते हैं, विक्की मिड्डूखेड़ा का कत्ल कर दिया जाता है, Comrade Balwinder Sandhu का कत्ल कर दिया जाता है और ऐसे कितने और टारगेटेड हिट्स जो कि इन कनाडा आधारित क्रिमिनल्स द्वारा अंजाम दी जाती रही, लेकिन कैनेडियन सिस्टम ने रिस्पॉन्ड नहीं किया। गुरपतवंत सिंह पन्नू की हत्या की कथित साजिश और हरदीप सिंह निज्जर की हुई हत्या के बाद जिस तरीके से अमेरिका और कैनेडियन सिस्टम ने अपना प्रतिक्रम दिया है, बेशक भारतीय सरकार और भारतीय सीक्रेट एजेंसी पर निशाना साधा गया है, लेकिन अपनी जवाबदेही से यह नॉर्थ अमेरिकन सिस्टम नहीं बच सकता कि आखिर इतने साल, सालों साल भारतीय सरकार द्वारा सूचनाएं, इंफॉर्मेशन साझा किए जाने के बावजूद सरगनाओं को अपने शहरों में पनपने का मौका उस व्यवस्था ने क्यों दिया जो आज सवाल उठा रही है। सुक्खा दुनेके का मैं बार-बार जिक्र करता हूं। कनाडा के कई राज्यों के कई प्रोविंसेस के शहरों में रहने के बाद उसकी हत्या अमेरिका से आकर गैंगस्टर गोल्डी बराड़ कर कर जाता है। यूनाइटेड स्टेट्स से कनाडा के अंदर दाखिल होकर गोल्डी बराड़ हत्या की वारदात को अंजाम देकर वापस अमेरिका चला जाता है। सवाल यह बहुत बड़ा है कि आखिर वो सिस्टम जो कि इन अपराधियों को ऐसी वारदातें अंजाम करने की आजादी साल दर साल देता रहा, आज भारत के संगठित गैंग्स को लेकर इतनी हाय तौबा क्यों? क्योंकि हत्याएं कनाडा में या अमेरिका में की जाने की साजिशें हो रही थी। ऐसी हत्याएं पंजाब में, भारत में पिछले कई सालों से होती आ रही हैं। लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज बेबस हैं क्योंकि अपराधी सरगना कनाडा या अमेरिका में बैठे हैं। तो दोस्तों, Sandeep Singh Sidhu Canadian border security agency का वो सुपरिंटेंडेंट जिसे आज सीबीएसई कह रही है कि इसके बैकग्राउंड चेक करने के बाद हमें कोई भी ऐसी आपत्तिजनक जानकारी इसके बारे में नहीं मिली, पता चली, जिसके आधार पर हम इस अपॉइंटमेंट को रोक सकते, रोक पाते। लेकिन दोस्तों, Sandeep Singh Sidhu ही Sunny Toronto है, वही Sunny Toronto जिसने अक्टूबर 2020 में Comrade Balwinder Sandhu को एक बहुत बड़ी अंतरराष्ट्रीय ट्रांसकॉन्टिनेंटल साजिश के तहत मरवाने में एक बहुत अहम कोऑर्डिनेटर का रूप फाइनेंशियल, लॉजिस्टिकल मदद मुहैया करवाने का काम किया। ऐसी संगीन आपराधिक वारदातों की साजिश रचने और इन वारदातों को अंजाम दिलाने में इतनी अहम भूमिका निभाने वाले ऐसे आपराधिक तत्वों की गतिविधियों को नजरअंदाज कर, उनके डॉसियर्स को नजरअंदाज कर जो मुल्क, जो सिस्टम ऐसे लोगों को अपनी सुरक्षा एजेंसीज में यह सोचकर जगह दे कि उनके देश के लोगों की हिफाजत और रक्षा ये लोग करेंगे। अगर भारत के डॉसियर्स और अपराधियों से संबंधित जानकारी कनाडा के लिए मायने नहीं रखती तो इसका मतलब कनाडा और नॉर्थ अमेरिकन एजेंसीज को अपनी इस सोच, अपनी इस पोजीशन के बारे में सोचना पड़ेगा। दोस्तों, आज की इस रिपोर्ट को मैं यहीं दूंगा विराम। मैं चाहूंगा कि इस रिपोर्ट के बारे में अगर आपके पास कोई जानकारी या आपके बारे में कोई ओपिनियन हो तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें। बहुत बहुत शुक्रिया। जल्द एक और रिपोर्ट के साथ फिर मिलते हैं।